वेल्कम टू इंग्लिश बाबा चैनल क्लास नाइन बीहाइव बुक से जो चैप्टर नमबर फोर है आज हम करेंगे उसके क्वेस्चन आंसर तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो आई होप आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें आइनस्टाइन के बारे में ये विचार किसके थे वो बहुत जादा बोरिंग है ये विचार थे उसके प्लेमेट्स यानि कि जो उसके साथ बच्चे खेलते थे वो एक स्टूपिड बच्चा है और कभी भी जीवन में सफल नहीं होगा ये विचार किसका था उसके हेड मास्टर का यानि उसके टीचर का और उन्होंने ये वाली बात उसके पापा को बोली थी स्कूल में किसको लगता था कि यार वो एक नंबर का बुद्धू है गधा है फ्रीक है उसकी मदर को लगता था इस्टार्टिंग में जब वो बच्चा था इन चीजों का आपको रीजन बताना है जो आइंस्टाइन है वो स्कूल छोड़ देता है म्योनिक का क्यों छोड़ देता है स्कूल क्योंकि उसे स्कूल का दिसिप्लिन बिल्कुल भी पसंद नहीं था और उसकी टीचर के साथ लड़ाई जगड़े होते रहते थे आर्ग्यूमेंट्स होती रहती थी इसलिए अपना जो म्योनिक वाला स्कूल था उसने वो छोड़ दिया आइंस्टाइन वांटिंग टू स्टड़ी इन स्विजर लेंड रेदर देन इन म्योनिक आइंस्टाइन स्विजर लेंड में पढ़ाई करना चाहता था म्योनिक के बजाए क्यूँ अब देखो आइंस्टाइन वांटिट टू स्टड़ी इन स्विजर लेंड रेदर देन म्योनिक ये जो पूरा ब्लू वाला पोर्शन है तो चिल्ड ये पूरा ब्लू वाला मैंने वहीं से क्वेस्शन से उठाया है देखो कि स्विजर लेंड के लोग जो थे वो जादा लिबरल थे अब लिबरल का मतलब क्या है लिबरल का मतलब है ऐसे लोग जो दूसरे की फिलिंग को समझें जो दूसरों के विचारों को समझें जो दूसरों की feeling को thoughts को innovative ideas को respect दें next Einstein seeing in Mileva and Ellie Einstein को Mileva के अंदर Ellie का मतलब है एक friend दिखाई देता है उसको लगता है कि finally मुझे एक दोस्त मिल गया है क्यों Einstein saw an Ellie in Mileva because she understood his thoughts क्योंकि वो उसके विचारों को समझती थी and respected them और उसके जो thoughts थी क्योंकि वो scientist था एक अलग ही level का genius था तो Mileva उसके विचारों को समझती थी और उनका respect भी करती थी इसलिए Mileva में उसको अपना एक close friend दिखाई दिया what do these tell you about Einstein इन सब बातों से हमें Einstein के बारे में क्या पता चलता है हमें ये पता चलता है कि भईया Einstein was a genius एक genius था ठीक है but he had his own view of life लेकिन उसका जो तरीका था जिंदगी जीने का अपना ही एक तरीका था he liked freedom too much और उससे foundation बिलकुल भी पसंद नहीं थी उसको हर चीज में आजादी चाहिए थी freedom चाहिए थी next what did Einstein call his desk drawer at the patent office अगर आपने ये chapter पढ़ा है तो Einstein patent office में जब काम कर रहे थे तो वो एक assistant थे मतला उनका काम था जो बड़े scientist थे उनको help परना लेकिन उनकी जो drawer थी उनकी जो desk थी वो ऐसे भरी रहती थी जैसे आपको यहाँ दिखाई दे रहा है तो वो अपनी desk को क्या कहते थे Bureau of theoretical physics कहते थे क्यों क्योंकि वो अपनी ही theory पे काम कर रहे थे अपने ही ideas पे काम कर रहे थे secretly अब इस बात को अपने words में लिख देंगे Einstein called his drawer at the patent office ये पूरा मैंने question से उठाया Bureau of theoretical physics उसको क्या कहते थे पूरा Bureau है मेरे पास theoretical physics का क्यों as he used the drawer to store his ideas secretly और वो अपनी ही ideas पे काम कर रहे थे चुप चाप से ठीक है चल्डन अगर आप मुझसे बात करना चाते हो मुझे message करना चाते हो तो आप मुझे instagram पे follow कर लो englishbaba.eb और अगर आप चाते हो हमारे टेलिग्राम ग्रुप से जिड़ना जिसमें चार-पांच हजार से ज़ादा boys and girls all over India से जोड़ चुके है तो instagram और टेलिग्राम दोनों का link मैंने description में डाल दिया है वहाँ से आप join कर लीचे वाई डिड़ आइंस्टाइन write a letter to Franklin Roosevelt अब Franklin Roosevelt कौन थे अमेरिका के president थे उस time पे तो उनको letter क्यों लिखा भाई अगर आपको पता हो जो नाजीज लोग थे जब वो Jews को मार रहे थे दुनिया पे आकरमण कर रहे थे तो उन्होंने atom bomb बना लिया था तो जो Albert Einstein है उन्होंने Roosevelt को letter लिखा के भाई इसको हलके में मतले ना ये bomb इस तरह का bomb है अगर ये फट जाएगा तो भाई सब पूरे के पूरे nation को पूरे के पूरे country को तबाह कर सकता तो उनको warning देने के लिए नाजीज है डेवलप atomic bomb नाजीज लोगों ने atom bomb develop कर लिया था which could destroy an entire nation जो पूरे के पूरे nation को खतम कर सकता था so Einstein wrote a letter to Roosevelt इसलिए उन्होंने Roosevelt को एक letter लिखा to warn him about this bomb ताकि उनको पता सके कि इसके क्या-क्या खत्रे है how did Einstein react to the bombing of Hiroshima and Nagasaki आपको पता होगा history में अमेरिका ने Japan की दो शहर Nagasaki और Hiroshima पर atom bomb गिरा दिया था एक युद्ध के दोरान तो Einstein का reaction क्या था Einstein ने जब ये तबाही देखी तो वो बहुत ज़्यादा नाराज भी हुआ और दुखी भी हुआ Einstein was deeply shaken by the extent of destruction destruction का मतलब ये देख रोग तबाही जो हुई उससे बहुत ज़्यादा वो हिल गया अंदर तक and started a campaign for the end of arms build up और उन्होंने एक ऐसा campaign चालू किया जिसमें उन्होंने ये कहा कि arms build up का मतलब है हत्यारों का बनाना बंद होना चाहिए क्योंकि यार जब भी कोई हत्यार बनेगा जब भी कोई missile बनेगी उससे किसी का फाइदा तो होगा नहीं अगले आदमी मरेगा ही मरेगा तो उन्होंने का कि हमको हत्यार बनाना बंद करना पड़ेगा पूरा संसार उनको वर्ल्ड सिटीजन क्यों कहता है देखो the world remembers आइंस्टाइन as a world citizen because पूरा पूरा ये वाली लाइन मैंने question सही उठाए he believed in universal peace वो ये चाते थे कि सारे जो देश है इस संसार के वो peace यानि कि शान्ती पूर्वक रहे प्यार से रहे he cared about the entire world and not just one country वो पूरे संसार की परवा करते थे ना की केवल एक country थी भई अगर वो चाते तो वो केवल अपने country को promote कर सकते थे जर्मानी को लेकिन उनोंने ऐसा नहीं किया वो पूरे संसार से प्यार करते थे इसलिए उनको world citizen कहा गया है चिलन लास्ट में एक इस तरह का question है जिसमें काफी सारे sentences है और यह आपको chronological order में लगाने है मतलब एक sequence में लगाने है तो यह है इसका answer यह मैंने लगा दिया है इसको एक बार देख लेना जैसे पहला है आइंस्टाइन बॉन हुए थे जर्मनी में फिर वो स्कूल गए म्योनिक में उनकी family चली जाती है मिलान तो यह है वैसे इस तरह का question exam में usually नहीं आता इस last question का answer आप मुझे दोगे comment section में देखता हूँ कितने बच्चे right answer देते हैं according to his dash Einstein was a freak Einstein के किस relative के हिसाब से वो एक freak था पागल था गधा था father के साब से, mother के साब से, teacher के साब से इस question का answer आप मुझे दोगे comment section में I hope मेरा यह छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा please video को like कर देना, channel को subscribe कर देना मिलते हैं अगले वीडियो में bye bye